तो भाई लोग क्या आप लोगों को पता है हमारे Free Fire गेम में इतने सारे व्हीकल्स है, लेकिन क्यों हम लोग व्हीकल्स के पीछे बैठ के फायर नहीं कर सकते? बाकी और भी बैटल रॉयल्स गेम में ये वाला फंक्शन है, लेकिन हमारे Free Fire गेम में क्यों नहीं? क्या आप लोगों को इसके पीछे का एग्जैक्ट रीजन पता है? और हमारे Free Fire गेम में एक कैरेक्टर है जो कि ओबी ट्वेंटी फोर अपडेट में ही इंट्रोड्यूस कराने जाने वाला था, लेकिन अभी तक ओबी ट्वेंटी सिक्स अपडेट आ चुका है, लेकिन उस कैरेक्टर का अता पता नहीं है।
है।
और भाई लोग क्या आप लोगों को पता है हमारे Free Fire गेम का Richest Player kon है?
है।
आप लोगों में से बहुत सारे बंदे लोग को ये लगता हो कि डायलन प्रोस हमारे Free Fire गेम का Richest Player है, लेकिन आज की इस वीडियो में आप लोग बंदे के बारे में बताऊंगा जिसने डायमंड्स और बैचेस के मामले में वर्ल्ड रिकॉर्ड बना के रखा है, जिसे आज तक कोई भी ब्रेक नहीं कर पाया। तो भाई लोग आज की वीडियो में हम लोग ऐसी Unknown Facts के बारे में जानेंगे जिन फैक्ट्स को सुन के आपका रिएक्शन इस बच्चे की तरह होगा। तो बिना टाइम के चलो जल्दी से इस वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन भाई लोग उससे पहले अगर आप लोगों ने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बाजू में बेल नोटिफिकेशन बेल है उस वाले पे जरूर सेट कर देना, क्योंकि हम लोग Free Fire से रिलेटेड ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस लाते रहते हैं। फैक्ट नंबर एट, आप लोग यहाँ दो एम एटीन एटी सेवन की स्किन देख सकते हो। आप लोग इनके एट्रीब्यूट्स पर नजर डालो। ये जो लेफ्ट वाला एम एटीन एटी सेवन है इसका नाम है ट्रॉपिकल पैरोट एंड जो राइट वाला है उसका नाम है वन पंच मैन। एंड दोनों के अब एट्रीब्यूट पर नजर डालते हैं, ये दोनों भी लेजेंडरी गन स्किन्स है। लेकिन जो लेफ्ट वाला ट्रॉपिकल पैरोट है ना उसके एट्रीब्यूट में देखे तो आप लोगों को बहुत बड़ा चेंज नजर आएगा। कोई भी लेजेंडरी गन स्किन होती है उसमें तीन चीज प्लस होते हैं, एक चीज माइनस होती है।
कोई
एग्जाम्पल के लिए आप लोग राइट वाली एम एटीन एटी सेवन देख सकते हो, लेकिन जो लेफ्ट वाली एम एटीन एटी सेवन है वो एक लेजेंडरी गन स्किन है, लेकिन उसमें दो ही चीजें प्लस है, डैमेज और एक्यूरेसी। और जिस गन स्किन में दो चीजें प्लस होती है वो लेजेंडरी गन स्किन नहीं कहलाती, बट ये M eighteen eighty seven legendary gun skin है। अब मैं आप लोग इसके पीछे का फैक्ट बता रहा हूँ कि ऐसा उस एम एटीन एटी सेवन के साथ क्यों हुआ है। जो ट्रॉपिकल पैरोट था जो मैंने आपको लेफ्ट वाले में दिखाया है, तो वो एम एटीन एटी सेवन की सबसे पहली गन स्किन है पूरे Free Fire गेम में। और आप लोगों को तो पता ही है एम एटीन एटी सेवन जब न्यू न्यू आया था हमारे Free Fire गेम में तो कितना ज्यादा ओपी था, बट गरेना वालों को एम एटीन एटी सेवन की गन स्किन लानी थी क्योंकि एम एटीन एटी सेवन की गन स्किन बहुत ज्यादा डिमांडिंग थी और गरेना वाले ये कभी नहीं चाहते कि गेम कभी भी अनबैलेंस हो जाए, इसलिए गरेना वाले ने जब उस एम एटीन एटी सेवन को स्किन को लॉन्च किया रहा तब दो ही चीजें प्लस दी थी, तीन चीजें प्लस नहीं दी थी। बट दो चीजें प्लस होने के बाद वो एक लेजेंडरी गन स्किन बन गई थी, जो कि इस Free Fire गेम में ऐसा कोई भी गन स्किन नहीं है जो कि दो चीज प्लस के साथ लेजेंडरी गन स्किन हो। तो क्या आप लोगों को इसके पीछे का फैक्ट पता था? ये बात आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर से बताना। फैक्ट नंबर सेवन, हमारे Free Fire गेम में बहुत सारे कैरेक्टर्स है, बहुत मतलब बहुत ही ज्यादा कैरेक्टर्स है और उन कैरेक्टर्स में बहुत ही अलग अलग स्किल्स है और उन स्किल्स को दो चीज में डिवाइड किया है, एक एक्टिव स्किल और एक पैसिव स्किल। लेकिन क्या आप लोगों को पता है आपके पास जो भी पैसिव स्किल वाला कैरेक्टर, अगर आप उस कैरेक्टर एबिलिटी को दूसरे कैरेक्टर में यूज करते हो तो उस कैरेक्टर की जो एबिलिटी है वो थर्टी परसेंट माइनस हो जाती है। आप लोग सुन के बहुत ज्यादा शॉक हो गए होंगे कि भाई ये क्या सुन लिया, लेकिन रियली ये एक इंटरेस्टिंग फैक्ट है। आप लोग कभी इस चीज को गौर करना और कभी इस चीज को ट्राई करके भी देखना। फैक्ट नंबर सिक्स, आप लोगों के गिल्ड का नाम कुछ ना कुछ तो होगा ही, जैसे कि मेरे गिल्ड का नाम ये है, आपके गिल्ड का नाम क्या है ये बात आप लोग मुझे कमेंट में जरूर से बताना। लेकिन आप लोगों को ये बात जान के बहुत ज्यादा हैरानी होगी, हमारे Free Fire गेम में जितने भी गिल्ड है उनमें से अस्सी परसेंट गिल्ड का नाम एक ही गिल्ड का नाम होता है और उस गिल्ड का नाम है बॉस। आप लोग कभी इस चीज को गौर करना कि मोस्ट ऑफ the बंदे के गिल्ड का नाम बॉस ही होता है। ऑब्वियसली वो फेक बॉस गिल्ड है, लेकिन आप लोग कभी गौर करना। एंड आप लोग मुझे ये बात भी जरूर से कमेंट में बताना कि आप लोगों ने क्या कभी अपने गिल्ड का नाम बॉस रखा है या फिर आज तक आप लोग कभी कोई फेक बॉस गिल्ड में गए हो या फिर आप अभी बॉस गिल्ड में ही हो? ये बात आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर से बताना। फैक्ट नंबर फाइव, क्या आप लोगों ने कभी सोचा है हमारे Free Fire गेम में बहुत सारे व्हीकल्स है, लेकिन एक भी व्हीकल में ऐसा ऑप्शन क्यों नहीं है कि हम लोग पीछे बैठ के फायर कर सके? जैसे बाकी बैटल रॉयल गेम्स है, उन बैटल रॉयल गेम्स में हम लोग पीछे बैठ के फायर कर सकते हैं, लेकिन Free Fire में ऐसा नहीं होता है। क्या आप लोगों को पता है ऐसा Free Fire में क्यों नहीं होता है? तो आज से कुछ डेढ़ दो साल पहले एक ऐसा ही मोड आया था जिसमें स्पेशल यूज मोड में एक बंदा पीछे बैठता था कार के एंड वो बंदा स्पेशली फायर करता था, वो एक स्पेशल मोड था। और रिसेंटली अभी कुछ दिनों पहले भी एक ऐसा मोड आया था, लेकिन ये तो एक स्पेशल मोड में आया था। क्या आप लोगों ने भी सोचा है कि रैंक मोड में ऐसा क्यों नहीं होता है? जो बाकी बैटल रॉयल गेम्स होते हैं उनका जो मैप होता है बहुत बड़ा होता है। हमारे Free Fire गेम में जो मैप है उसे तो ऑलमोस्ट डबल होते ही होते हैं। तो जो दूसरे बैटल रॉयल गेम के प्लेयर है उन लोगों को ज्यादा डिस्टेंस कवर करना पड़ता है, तो ऑब्वियसली वो लोग व्हीकल्स का यूज करेंगे ताकि वो डिस्टेंस जल्दी से कवर हो जाए, क्योंकि उनका मैप बहुत ज्यादा बड़ा होता है कंपेयर टू Free Fire के मैप से। Free Fire का मैप बहुत ज्यादा छोटा होता है, लेकिन Free Fire में व्हीकल्स का यूज बहुत ज्यादा कम होता है। आप लोग मानोगे नहीं, Free Fire गेम में व्हीकल का यूज बहुत ही कम होता है। जो अच्छे खासे प्लेयर होते हैं वो लोग व्हीकल का यूज नहीं करते हैं। आप लोग कभी इस चीज को गौर करना। एंड जो Free Fire में जब वो स्पेशल मोड आया था जिसमें बंदे पीछे बैठ के फायर कर सकते थे, वो टाइम पे ज्यादा अच्छा रिस्पॉन्स नहीं मिला था गरेना को, इसलिए गरेना ने ये वाला प्लान ड्रॉप कर दिया। आप लोग ही सोचो अगर Free Fire में कार में बैठ के फायर कर सकते तो आप लोग सोच ही सकते हो गेम का पूरा सैंडविच हो जाता। एंड एक और फैक्ट ये भी हो सकता है कि गरेना हमेशा दूसरों गेम से अलग करना चाहती थी, इसलिए उन्होंने ज्यादा फोकस नहीं किया इस चीज पे। फैक्ट नंबर फोर, आप लोग कभी अपने गेम में आर्मरी खोल के देखना एंड वहां पे एक चीज नोटिस करना है कि जितने भी आर्मरी में पहले क्रेट्स थे वो अब कम हो चुके हैं। यहाँ लेजेंडरी गन स्किन बॉक्स में लास्ट क्रेट है वो यूएमपी का दिखा रहा है, but how it's possible? UMP के पहले भी बहुत सारे गन स्किन थे वो आ चुके थे, लेकिन यहाँ पे लास्ट वाला यूएमपी दिखा रहा है। इसका मतलब आप लोग पहले से अज्यूम कर सकते हो कि यहाँ पे बहुत सारे गन स्किन के क्रेट है उसको रिमूव कर दिए गए हैं। एंड इन फ्यूचर अभी बहुत सारे गन स्किन के क्रेट है वो रिमूव होने वाले हैं एंड बहुत सारे ऐड भी होने वाले हैं। तो रिमूव क्यों होने वाले मैं आप लोगों को बता दूं, Free Fire में आए दिन न्यू गन की स्किन आते ही रहती है और उसके वजह से जो पुराने गन स्किन का क्रेज होता है वो धीरे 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 करके पूरी तरह से खत्म हो जाता है। एंड then उसके बाद उस गन स्किन की क्रेट को भी कोई परचेस नहीं करता है। Then उसके वजह से उस गन स्किन की क्रेट को गरेना को रिमूव करना पड़ता है क्योंकि वो उस टाइम पे यूजलेस हो जाता है। फैक्ट नंबर थ्री, यहाँ पे आप लोग देखो भाई लोग, ये है Free Fire का फर्स्ट लॉबी एंड इसमें आप लोग देख ही सकते हो कि पहले Free Fire कैसा था। ये कहीं से भी देख के नहीं लगता कि ये Free Fire है। और यहाँ पे आप लोग ऊपर में देख सकते हो कि Free Fire में पहले से बीस बंदे आते थे एक टाइम पे, और आप लोग देख सकते हो कि Free Fire की जो लॉबी है कितनी छोटी सी है। मतलब हाँ जाहिर सी बात, अभी पचास बंदे होते हैं ना, इसलिए बहुत बड़ी लॉबी होती है, तो पहले बीस ही बंदे हुआ करते थे, इसलिए लॉबी को भी छोटा कर दिया जा रहा था। एंड जो Free Fire में जो कैरेक्टर है जो भाग रहा है इधर उधर, उसका मूवमेंट आप लोग देख सकते हो कितना ज्यादा चेंज लग रहा है। एंड जो पहले Free Fire के क्लोथ्स होते थे वो भी बहुत डिफरेंट लग रहे हैं कंपेयर अभी से करे तो। अगर आप इसे अच्छे से गौर करके देखो तो आप लोगों को थोड़ा थोड़ा पबजी टाइप लगेगा।
Fact number two, OB twenty four update जब आया था हमारे Free Fire गेम में तब उसी के साथ एक कैरेक्टर आने वाला था जिसका नाम है स्वेयर, और वो कुछ इस तरीके का दिखता है। आप लोग अच्छे से देख लो फिर आप लोग को समझ में आ जाएगा। ये जो कैरेक्टर है ओबी ट्वेंटी फोर अपडेट में आने वाला था, लेकिन अभी तो ओबी ट्वेंटी सिक्स अपडेट हो चुका है, अब थोड़े टाइम में ओबी ट्वेंटी सेवन अपडेट आने वाला है, लेकिन अभी तक इस कैरेक्टर का अता पता नहीं है भाई लोग। तो क्या आप लोगों में से किसी बंदे को इसके पीछे का मिस्ट्री पता है? ये बात आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर से बताना कि क्यों ये कैरेक्टर अभी तक हमारे Free Fire गेम में आया नहीं है। तो हम बढ़ते हैं नंबर वन फैक्ट की तरफ, लेकिन उससे पहले अगर आप लोग अभी तक वीडियो देख रहे हो लेकिन वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो प्लीज वीडियो को एक लाइक जरूर करना, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे बहुत ज्यादा मोटिवेट करता है आगे और ऐसे वीडियोस बनाने के लिए। एंड अगर आप लोग हमारे चैनल पे नए हो भाई लोग तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करके बाजू में बेल नोटिफिकेशन बेल है उस वाले पे जरूर सेट कर देना, क्योंकि हम लोग Free Fire से रिलेटेड ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो इस चैनल पे लाते रहते हैं। फैक्ट नंबर वन, क्या आप लोगों को पता है हमारे Free Fire गेम का मोस्ट रिचेस्ट प्लेयर कौन है? आप लोगों में से बहुत सारे बंदे लोग को ये लगता हो कि डायलन प्रॉस Free Fire का मोस्ट रिचेस्ट प्लेयर है। तो मैं आप लोग एक बंदे के बारे में बताऊंगा जिसने वर्ल्ड रिकॉर्ड बना रखा है डायमंड्स के मामले में। तो आप लोग यहाँ देख सकते हो भाई लोग, इसके अकाउंट में ऑलमोस्ट दस करोड़ डायमंड है, ओनली एक लाख डायमंड कुछ कम है। फिर इसके अकाउंट में ऑलमोस्ट दस करोड़ डायमंड्स है, जो कि बहुत ज्यादा होता है एंड दैट्स रियली गजब, एंड जो कि लिटरली एक वर्ल्ड रिकॉर्ड है। एंड मैं आप लोगों को इसका एक और वर्ल्ड रिकॉर्ड दिखाता हूँ जिसमें इस बंदे ने पचपन लाख बैचेस खरीद रखे हैं और उसके नीचे आप लोग देख सकते हो डायलन प्रॉस है जो कि पच्चीस हजार बैचेस के साथ है। तो ये थे दो बड़े बड़े रिकॉर्ड जो कि आज तक कोई ब्रेक नहीं कर पाया है पूरे Free Fire वर्ल्ड में। तो बस भाई लोग आज के लिए बस इतना ही। होप करता हूँ आप लोगों को आज का वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक जरूर करना, क्योंकि आप लोग का एक लाइक मुझे बहुत ज्यादा मोटिवेट करता है आगे और ऐसी वीडियोस बनाने के लिए। एंड अगर आप लोग हमारे चैनल पे नए हो भाई लोग तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करके बाजू में बेल नोटिफिकेशन बेल है उस वाले पे जरूर सेट कर देना, क्योंकि हम लोग Free Fire से रिलेटेड ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस इस चैनल पे लाते रहते हैं। तो भाई लोग सब्सक्राइब जरूर से कर लेना। तो भाई लोग अब मिलते हैं और इस नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye guys, love you and peace out, thanks for watching.